नमस्कार मित्रों, आज का जो विषय है वो बीए भाग प्रथम के प्रथम प्रश्न पत्र का है, जिसमें सूरदास जी के पद हैं और उनकी व्याख्या है। ऊधो अखिया अति अनुरागी, एक टग मग जोवती और रोवती, भूले पलक न लागी, बिन पावस पावस करी राखी, देखत हो विद्यमान, अब दो कहा की हो चाहत हो, छाड़ो निर्गुण ज्ञान, तुम तो सखा श्याम सुंदर के, जानत सकल सुभाई, जैसे मिले सूर के स्वामी, सोई करो उपाई। यहाँ पर श्री कृष्ण ब्रज को छोड़ करके जब मथुरा चले गए हैं और जब ब्रज प्रदेश की जो गोपियाँ हैं वो श्री कृष्ण के प्रेम के वशीभूत, उनके विरह में व्याकुल हैं। उस व्याकुलता को देख करके चूंकि श्री कृष्ण तो अंतर्यामी थे, उन्होंने उद्धव को भेजा है और उद्धव उनको ये समझा रहे हैं कि श्री कृष्ण तो ईश्वर है, ब्रह्मा है और वो इस प्रकृति के कण कण में व्याप्त है, इसलिए तुम उनके विरह में व्याकुल मत रहो और निर्गुण ब्रह्म की उपासना करो। तो उस निर्गुण ब्रह्म की उपासना का उपदेश उद्धव से सुन करके गोपियां और अधिक दुखी होती हैं और फिर उनको प्रत्युत्तर देती हैं और उत्तर देते हुए वो कहती हैं कि उद्धव अखिया अति अनुरागी, एक टक मग जोवती और रोवती, भूले पलक न लागी। कि हे उद्धव, जो हमारी आंखें हैं ये तो श्री कृष्ण के अनुराग में, प्रेम में डूबी हुई है। उद्धव अखिया अति अनुरागी, कि हमारी जो आंखें हैं वो श्री कृष्ण के दर्शनों की प्यासी हैं, उनके प्रेम में डूबी हुई हैं, इनको और दूसरा कोई भी एक तरह से पसंद नहीं है, इनको तो सिर्फ श्री कृष्ण ही अच्छे लगते हैं। तो ये क्या करती है आंखें? एक टक मग जोवती, ये तो एक टक होकर के श्री कृष्ण के रास्ते को जोहती है, इंतजार करती है। और जब श्री कृष्ण उस रास्ते से आते हुए दिखाई नहीं देते हैं, जिन रास्तों से वो हमेशा आया करते थे, जब उन रास्तों पर इन आंखों को श्री कृष्ण दिखाई नहीं देते हैं, तो ये क्या करती हैं? उन रास्तों की तरफ इंतजार करती हैं, इंतजार की तरफ देखती हैं, या इस रास्ते से श्री कृष्ण आएंगे। और जब वो नहीं आते हैं तो क्या करती है? अर रोवती, तो फिर रोती है। भूले पलक न लागी, कि ये जो आंखें हैं भूल से भी एक पल के लिए भी पलकें नहीं मिलाती हैं, पलकें नहीं झपकती हैं, एक पल के लिए भी श्री कृष्ण को नहीं भूलती हैं। इस प्रकार हमारी आंखें श्री कृष्ण के प्रेम में दिन रात डूबी रहती है। और इनकी क्या दशा हो रही है? बिन पावस पावस करी राखी, बिना वर्षा ऋतु के ही इन्होंने तो वर्षा कर रखी है आंसुओं की। और ये बात हम आपको झूठ नहीं कहती हैं, देखत हो विद्वान कि तुम स्वयं प्रत्यक्ष रूप से तुम विद्यमान रह करके तुम स्वयं यहाँ पर देख रहे हो। दूसरा इसका मतलब ये भी हो जाएगा कि तुम तो स्वयं विद्वान हो, तुम स्वयं देख रहे हो कि ये हमारी जो आंखें हैं ये हमारे वश में नहीं है, श्री कृष्ण के प्रेम में उनके रास्ते को ये लगातार देखती रहती है। इसलिए अब धो कहाँ कियो चाहत हो, छाड़ो निर्गुण ज्ञान। इसलिए अब हम इनको, इनकी चाहत को कहाँ तक समझाएं? अब तुम अपने निर्गुण ज्ञान को छोड़ दो और क्या करो, तुम तो हो सखा श्याम सुंदर के, तुम तो श्री कृष्ण के मित्र हो। वो दूसरे के रंग को भी अपने अंदर समाहित करने वाले, श्याम वर्ण वाले, वो जो सुंदर श्री कृष्ण हैं, उनके तुम तो मित्र हो। और चूंकि वो अंतर्यामी है इसलिए तुम भी उनके मित्र हो, इसलिए तुम भी अंतर्यामी हुए। तो जानत सकल सुभाई, तुम तो उन श्री कृष्ण के सारे गुण और अवगुणों को जानते हो, उनके स्वभाव को अच्छी तरह जानते हो। जैसे मिले सूर के स्वामी, कि हे सूर, हे उद्धव जी, सूरदास कवि यहाँ कहते हैं कि गोपियों ने उद्धव से कहा कि हे उद्धव, जैसे भी श्री कृष्ण इन अखियों को या हमें मिल जाए, सूर के स्वामी श्री कृष्ण कि हे उद्धव, जैसे भी, जिस भी विधि से, जिस भी युक्ति से श्री कृष्ण हमें मिल जाएं, सोई करो उपाय, वही उपाय तुम करो हमारे लिए। हे उद्धव, अब इन निर्गुण निर्गुण ज्ञान की बातों को छोड़ो और हमारी इन आँखों की जो विरह दशा है इसको देख करके, और तुम तो श्री कृष्ण के स्वभाव को जानते भी हो, उनसे मिलाने का कोई भी ऐसा उपाय करो जिससे कि इन आँखों को श्री कृष्ण के दर्शन हो जाए।
तो इस प्रकार से ये यहाँ पर गोपियाँ कृष्ण के विरह में श्री कृष्ण के सामने ये कहती हैं। एक और अगला छंद है, उसको देखते हैं हम। ऊधो मन न भये दस बीस, ऊधो मन न भये दस बीस, एक हुतो सो गयो श्याम संग को आराधे ईश। इंद्री शीतल भई केशव बिन, जो देही बिनु शीस, ऊधो मन न भये दस बीस। आशा लागी रहती तन श्वासा, जीवई कोटि बरीश, तुम तो सखा श्याम सुंदर के, सकल जोग के ईश। सूर हमारे नंद नंदन बिनु, और नहीं जगदीश, ऊधो मन न भये दस बीस। यहाँ पर क्या है कि उद्धव उनको फिर से निर्गुण ब्रह्म के ज्ञान का उपदेश देते हैं। तंग आकर के गोपियां उनके निर्गुण ब्रह्म के ज्ञान के उपदेश से उनको जवाब देती हैं, उत्तर देती हैं और क्या कहती हैं, हे उद्धव, हमारे कोई दस बीस मन तो नहीं है। उद्धव मन न भये दस बीस, हमारे पास कोई दस बीस मन नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक मन है। और एक हुतो सो गयो श्याम संग, एक ही तो मन है, वो किसके साथ गया? श्री कृष्ण के साथ गया। हमारे पास दस बीस मन होते तो तुम्हारे निर्गुण ब्रह्म की उपासना भी कर लेते, लेकिन हमारे तो कोई दस बीस मन नहीं है। एक हुतो सो गयो श्याम संग, एक ही मन है जो श्री कृष्ण के साथ मथुरा में चला गया। को आराधे अवराधे ईश, कि अब तुम्हारे इस निर्गुण ब्रह्म की उपासना कौन करे? हमारा तो एक मन था, श्री कृष्ण के साथ चला गया, इसलिए अब हमारे पास दूसरा मन नहीं है जो तुम्हारे निर्गुण ब्रह्म की उपासना करे, तुम्हारे निर्गुण ईश्वर की उपासना करे। इंद्री शीतल वही केशव बिन, और हमारी दशा क्या हो रही है कि श्री कृष्ण के बिना हमारी जो इंद्रियां हैं, जो नाम स्मरण करती, वो क्या हो गई हैं? काम की नहीं है, शिथिल हो गई है। जो देही बिन शीस, बिना शरीर के जैसे सिर शिथिल हो जाता है, उसी प्रकार हमारी तमाम इंद्रियां श्री कृष्ण के बिना क्या हो गई है? शिथिल हो गई है। आशा लागी रहती तन श्वास, कि जब तक शरीर में श्वास है तब तक तो ये आशा लगी रहेगी कि श्री कृष्ण मथुरा से ब्रज में आएंगे। जीवई कोटि बरीस, भले ही हम करोड़ों वर्षों तक जीवित रहे, जीवी कोटि बरिस, कि भले ही हम करोड़ों वर्षों तक जिंदा रहें, जब तक हमारे इस तन में श्वास है, प्राणवायु है, तब तक तो ये आशा हमें रहेगी कि श्री कृष्ण मथुरा से वापस ब्रज में आएँगे और हमें श्री कृष्ण के दर्शन हो जाएँगे। तुम तो सखा श्याम सुंदर के, सखल जोग के ईस, कि हे उद्धव, तुम तो उन सुंदर श्याम वर्ण वाले श्री कृष्ण के मित्र हो और तुम सकल जोग के ईस, तुम तो योग की सारी विधियों को जानते हो। ईश्वर की, ईश्वर से योग करने की, योग करने की जितनी भी विधियाँ होती हैं उन सबको जानते हो। सूर हमारे नंद नंदन बिन। सूरदास कवि कहते हैं कि हमारे जो नंद बाबा हैं, उनके जो नंदन हैं, उनके जो लाडले पुत्र हैं श्री कृष्ण, उनके बिना और नहीं जगदीश। इस जगत का और कोई दूसरा हमारे लिए ईश्वर नहीं है। हे उद्धव, इसलिए तुम तो सारी योग की विधियों को जानते हो, श्री कृष्ण को जानते हो, तुम उनके मित्र हो। और हमारी स्थिति यह है कि हम नंद बाबा का जो नंदन है, पुत्र है श्री कृष्ण, उसके बिना हम जिंदा नहीं रह सकते हैं और इस संसार का हमारे लिए और कोई दूसरा उनके बिना ईश्वर नहीं है। हमारे एकमात्र ईश्वर श्री कृष्ण है। इसलिए हमें ये आप निर्गुण ब्रह्म की उपासना का ज्ञान हमें मत दीजिए। एक और देखते हैं हम, निर्गुण कौन देश को बासी। निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर कही समुझाए सोहे दे, बूझती साची न हासी। को है जनक कौन है जननी, कौन नारी को दासी, कैसो बरन बेस है कैसो किही रस में अभिलाषी। पावेगो पुनि कियो आपनो, जोरे करेगो घासी, सुनत मौन वे रह्यो बावरो, सूर सबे मति नासी। यहाँ पर गोपियाँ उद्धव से फिर प्रश्न करती हैं। जब उद्धव उनको बार बार निर्गुण ब्रह्म के का ज्ञान देते हैं या निर्गुण ब्रह्म की उपासना का उपदेश देते हैं, तो वो फिर कहती है कि निर्गुण कौन देश को वासी, कि हमारे श्री कृष्ण तो ब्रज के वासी हैं, नंद बाबा के नंदन हैं, तुम्हारा निर्गुण कौन से देश का वासी है, रहने वाला है, कौन से देश का वो निवासी है। जैसे हमारे श्री कृष्ण नंद बाबा के पुत्र हैं, नंदन हैं, ऐसे तुम्हारा निर्गुण कौन कौन से देश का रहने वाला है। मधुकर कही समुझाए सोहे दे, हम सौगंध खा करके कहती हैं मधुकर उद्धव हमें समझा दो, हम सौगंध खा कर कहती हैं, हम बूझती हैं, हम जानना चाहती है सांची सच्ची बात को, ना हँसी, हम हँसी नहीं कर रही हैं तुम्हारी और न तुम्हारे निर्गुण ब्रह्म की हँसी कर रही हैं, हम सौगंध खा के कह रही हैं, हम आपसे पूछती हैं, सच्ची बातें जानना चाहती हैं, हम मजाक नहीं कर रही हैं। को है जनक कौन है जननी, जैसे हमारे श्री कृष्ण के माता यशोदा नंद बाबा हैं, ऐसे को है जनक कौन है जननी, कौन नारी को दासी, कि जैसे श्री कृष्ण के जनक जननी सब हैं, ऐसे तुम्हारे निर्गुण को को है जनक, कौन है उनके पिता, कौन है जननी, कौन उनकी माता है, कौन नारी, कौन उनकी पत्नी है, को है दासी। जैसे हम उनकी दासियाँ हैं, गोपियाँ हैं, ऐसे उनकी दासियाँ कौन हैं। कैसो बरन वेश है कैसो, कि उसका कैसा रंग है, कैसा उसकी वेशभूषा है और वो दिखने में कैसा लगता है। और जैसे हमारे श्री कृष्ण मधुर रस के हैं, मुरली बजाते हैं, ऐसे किही रस के अभिलाषी, वो कौन से रस के अभिलाषी हैं। पावेगो पुनि कियो आपनो जोरे करेगो घासी। फिर गोपियां कहती है कि उद्धव आप हमारा यकीन कीजिए, हम आपसे मजाक नहीं कर रही हैं, हँसी नहीं कर रही है, ठिठोली नहीं कर रही है। यदि कोई ऐसा करेगा तो अपना किया हुआ वो पाएगा, दंड का भागी होगा। यानी हम मजाक नहीं कर रहे, हम सौगंध खा के कहती हैं, पावेगो पुनि कियो आपनो जोरे करेगो घासी, जो तुम्हारे साथ मजाक करेगा, ठिठोली करेगा, हँसी करेगा, वो जो करेगा वो भरेगा। हम आपसे कोई मजाक नहीं कर रहे हैं, आप बताओ कि उनका कौन पिता है, कौन माता है, कौन नारी है, कौन देश का वो राज रहने वाला है, कैसा उसका वर्ण है, कैसा वेश है और कौन से रस का वो अभिलाषी है। सुनत मौन वे रह्यो बावरो। सूरदास कवि कहते हैं कि इतनी बातें गोपियों की सुनकर के जो उद्धव है वो सुनकर के मौन रह गया। श्री कृष्ण के प्रति जो गोपियों का प्रेम है और उनकी जो ये उक्तियां हैं, विचित्र उक्तियां हैं, इनको सुन करके उद्धव मौन रह गया, रह्यो बावरो, पागल की तरह एक तरह से चुप हो गया, देखता ही रह गया। सुनत मौन में रह्यो बावरो, सूर सबे मत नासी, और उसकी सारी बुद्धि वहां पर स्थिर हो गई, रुक गई, नाश हो, मतलब नष्ट होने से मतलब यहाँ पर है सूर सबे मत नासी, उसको कुछ उक्ति सूझ ही नहीं रही थी गोपियों के सामने। इस प्रकार गोपियों ने जब विचित्र भावों में श्री कृष्ण के प्रति प्रेम और निर्गुण के प्रति उन्होंने इस तरह के प्रश्न किए तो वो चुप होकर के रह गया, उनको जवाब देते हुए नहीं बना।